नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है अमोली हिंदी पाठमाला Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 8 मेरा दम घुटता है। ये पंकज पंकज चतुर्वेदी जी द्वारा रचित है। बेटा जी, इस वीडियो में आपको easy explanation, worksheet, solve book exercise मिलेगी। तो आइए पाठ को पढ़ते हैं, मेरा दम घुटता। अभी तक मेरे चैनल पर पहले 7 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं, आज 8वां होने वाला है। इन सबका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ओके, पाठ प्रवेश। दिन प्रतिदिन मनुष्य द्वारा प्रकृति को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। हर रोज हम नेचर को किसी ना किसी तरीके से नुकसान पहुंचाते हैं। विकास के नाम पर कारखानों तथा चिमनियों का प्रयोग वायु को और प्रदूषित कर रहा है। हम तो सोचते हैं डेवलपमेंट हो रही है, लेकिन जो कारखानों से धुआं निकलता है वो हमारी हवा को, जो हवा हम सांस लेने के लिए प्रयोग करते हैं, उसको गंदा कर रहा है। तो कहीं पेड़ों की अंधाधुंध कटाई के कारण प्राकृतिक गैसों में असंतुलन, इम्बैलेंस हो रहा है। पर्यावरण संबंधी ये एकांकी इसी समस्या पर केंद्रित है। ये जैसा कि मैंने आपको बताया किसके द्वारा रचित है, मेरा दम घुटता। जी हाँ, पंकज चतुर्वेदी, जिनका जन्म 24 अगस्त 1971 को उत्तर प्रदेश के इटावा शहर में हुआ है। इटावा और कानपुर के गांव में आरंभिक शिक्षा इन्होंने प्राप्त की। उसके बाद लखनऊ विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट हुए थे और इनको हिंदी संस्थान के रामचंद्र शुक्ल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। ओके, आपके लिए इतना ही जानना काफ़ी है। आज इस कहानी में पात्र ना तो मोहन है, ना सोहन है, ना कोई और है, बल्कि आज इस कहानी के पात्र कौन है? गैसें, जो हमारे चारों तरफ पाई जाती हैं। अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है वो उस किससे बना हुआ है? वायुमंडल में गैसों का कितना प्रतिशत है? 78% नाइट्रोजन है और 21% ऑक्सीजन, यानी कि 99% तो यहीं खत्म हो गया। बाकी जो गैसें बची वो 1% है। सारी गैसें, चाहे हाइड्रोजन हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो, कार्बन मोनोऑक्साइड हो, सब। ओके, तो आज इस कहानी के पात्र कौन कौन है? Nitrogen, oxygen, hydrogen, carbon dioxide, ozone, हवा की घटक गैसें। तो प्रस्तुत पाठ के माध्यम से बच्चों आप सबको वायु प्रदूषण के कारण, दुष्प्रभाव और इससे मुक्ति के उपायों की जानकारी देना ही है और वायुमंडल के जो भी घटक गैसें हैं उनके बारे में भी बताना है। आप सबको पहले पता ही है प्रदूषण कितने तरह का होता है और वायुमंडल की ओजोन परत को अगर सही सलामत रखना है उसके लिए क्या करना चाहिए। तो आज हम इस पाठ के माध्यम से जानेंगे कि हमारी किन गलतियों की वजह से प्रदूषण की समस्या उत्पन्न हुई है और इसे दूर कैसे किया जा सकता है। नेपथ्य, पर्दा खुलता है, चारों ओर बड़े पेड़, हरे भरे पेड़, दूर दूर तक कहीं बस्तियां इंसान नहीं दिख रहे। अब शहर से दूर फलों के बगीचे में हवा की घटक गैसों की सभा चल रही है, मीटिंग चल रही है। सभा में कौन कौन है? Oxygen, nitrogen, hydrogen, carbon dioxide, ozone. ये स्थान शहर से दूर फलों का एक बगीचा है।
नाइट्रोजन, हमारी इस महीने की बैठक में आप सभी का स्वागत है। इस बार हमारे कुछ सदस्य दुबले और कमज़ोर दिख रहे हैं। ऐसे में सभा की अध्यक्षता के लिए मैं ऑक्सीजन को आमंत्रित करती हूँ। ये बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है कि यही पृथ्वी पर जीवन का मूल आधार है। तालियों की आवाज़ होती है। तो सभा की अध्यक्षता के लिए ऑक्सीजन को आमंत्रित किया जाता है और नाइट्रोजन जो है वो सबका स्वागत करती है सभा में। ऑक्सीजन इसके लिए एक धन्यवाद देती है। ऑक्सीजन हांफते हुए, इस सम्मान के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन मेरी झूठी तारीफ तो मत करो, कहने को तो मैं जीवनदायी हूँ लेकिन आज मेरे जीवन को ही खतरा लग रहा है। तो ऑक्सीजन कह रही है कि पृथ्वी के जीवों के जीवन का आधार होने के बावजूद उसका खुद का जीवन खतरे में पड़ गया। हाइड्रोजन, नहीं ऑक्सीजन नहीं, ऐसा मत कहो, आपके बगैर मेरी तो हालत ही खराब हो जाएगी। आज मेरे और आपके साथ रहने से ही तो पृथ्वी पर पानी उपलब्ध है, पानी नहीं तो जीवन कैसे संभव होगा। अब उसकी बात सुनकर हाइड्रोजन जो है वो घबरा जाती है, क्योंकि उसके साथ ऑक्सीजन के रहने से ही पृथ्वी पर पानी बनता है, तो जीवन का आधार है वो। इस पे ऑक्सीजन क्या कहती है, दत्त पगली, अरे हाइड्रो, मैं तो वायु में अपने अस्तित्व की बात कर रही थी। अस्तित्व मतलब कितनी देर तक विद्यमान हूँ उसकी बात कर रही हूँ। उस पर इन दिनों इतने काले पीले दैत्यों ने हमला कर रखा है कि अब वो क्या कह रही है कि भाई ऑक्सीजन बोली काली पीली जहरीली गैसों के कारण उसके अस्तित्व पर मुसीबत आ गई है। इतना ही नहीं, इन जहरीली बाहरी जहरीली गैसों ने हवा के अन्य घटक गैसों का भी स्वास्थ्य बिगाड़ रखा है। नाइट्रोजन, अरे क्या बताऊं, अपनी सभा के लिए कोई भी सुरक्षित जगह नहीं मिल रही थी, जहां जाती वहीं काली पीली जहरीले गैसें हमला कर देती थी। लगने लगा है कि कहीं हमारा बहुमत ही खत्म ना हो जाए। बहुमत मतलब बहुत सारे लोगों का एक साथ विचार जो होता है। ये बाहरी गैसें इतनी तेजी से बढ़ रही हैं कि उन्होंने तो हमारी सेहत ही बिगाड़ दी। हाइड्रोजन कह रही देखा ना, देखो ना, हमारी ऑक्सीजन दीदी दिनों दिन सूखती जा रही है। ऑक्सीजन बोली अरे मैं तो बताना ही भूल गई, अभी बैठक में आते हुए भी मैं बाल बाल बची, कई काले कलूटे राक्षस मेरी ओर आ लपके, कोई स्कूटर बस से निकल रहा था, कोई ट्रैक्टर से, उनसे जैसे तैसे बची तो मिल गई खूब ऊंची सी चिमनी, उसके धुएं में तो ऐसी तीखी गंध थी कि बस उफ दम ही घुट गया, बड़ी मुश्किल से जान बचाई। अब इस पे ऑक्सीजन कहती है कि काली पीली जहरीली गैसों के कारण तो मेरे अस्तित्व पे संकट आ गया। इतना ही नहीं, ये हमारी गैसें जो हैं ये स्वास्थ्य बिगाड़ रही हैं, यानी कि these six pollutants are carbon monoxide which lead nitrogen oxide, ground level ozone particle pollution and sulphur oxide also. यानी कि वो बता रहे हैं कि इन जहरीली गैसों ने हवा के अन्य घटक गैसों का भी स्वास्थ्य बिगाड़ रखा है। ऐसी गैसें तो स्कूटर, बस, ट्रैक्टर, कारखानों की चिमनियों से निकलती हैं और पकड़ कर तो बस दम घोटने को लपकती हैं। इस पर नाइट्रोजन कहता है कि अब तो सभा के लिए जगह बड़ी मुश्किल से मिल पाती है, गांव भी अब स्वच्छ नहीं रहे, वहाँ भी सड़क बनने और खाना बनाने के कारण धुआं ही धुआं मिलता है।
नाइट्रोजन, मैं ही जानती हूँ कि इस बार सभा की जगह तलाशने में मुझे कितना सिर मारना पड़ा। कहीं ऐसी जगह नहीं दिख रही थी यहाँ हमारा शुद्ध साम्राज्य हो। जिधर देखो उधर धुआं, बदबू, घुटन, ऑक्सीजन। नाइट्रो, पिछली सभा की जगह का क्या हुआ? वह तो बड़ी अच्छी जगह थी, कोई गाँव था ना। नाइट्रोजन, क्या बताऊं दीदी, पिछली बार वाले गांव में सड़क बन रही है, लोग ढेर सारा तारकोल गर्म कर रहे हैं, खूब काला धुआं है, और तो और वहाँ खाना बनाने के लिए ना जाने कैसी लकड़ी जला रहे हैं, चारों ओर धुएं के कारण अंधेरा हो जाता है, वहाँ की तो रंगत ही बदल गई है, वहाँ हमारा कैसे गुजारा हो पाता। इस पे हाइड्रोजन बोली, अरे बहन, ऊपर से सिगरेट बीड़ियों का धुआं मनुष्य को दमा, सांस से संबंधित रोग, फेफड़ों के रोग, त्वचा संबंधी बीमारियां सभी तो इसी वायु प्रदूषण से हो रही हैं। वे क्या कहते हैं कि अपने ही पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारना। आगे की आवाज़ हंसी में दब जाती है और तभी वहां आ जाती है मिस कार्बन डाइऑक्साइड, मोटी काली हड़बड़ी में भागती हुई। तो जो ओजोन है वो बिल्कुल धीमी आवाज़ में कहती है, ये धरती वाले मेरे विनाश पर तुले हुए हैं। क्यों ये भी नहीं सोचते मेरे विनाश के साथ धरती भी नष्ट हो जाएगी। अब ऑक्सीजन कह रही है, अरे कार्बन डाइऑक्साइड लगता है दौड़ती हुई आ रही हो, फिर भी देर कर दी, घड़ी देखो पूरा आधा घंटा लेट हो, और ये क्या नया रूप बना रखा है। नाइट्रोजन, अध्यक्ष महोदया, इसकी दिन दुगनी रात चुगनी बढ़ रही, देखो नहीं देख रही है, इसको काला बनाने के स्टॉल गली गली में लग गए हैं। फिर ठहाकों की आवाज़ आती है, लोग हंसते हैं जोर जोर से, लोग क्या गैसे ही हंस रही हैं। कार्बन डाइऑक्साइड रुआंसी आवाज़ में, ये लो उड़ा लो मजाक, वायुमंडल में मेरी भागीदारी आधा प्रतिशत से भी बहुत कम थी और मानव जाति है कि मेरा मोटापा बढ़ाने पर तुली है। मेरे साथ साथ मेरी बहन कार्बन मोनोऑक्साइड की भी मात्रा दिन पर दिन बढ़ रही है, मुझसे ज़्यादा तो वह मानव जाति का नुकसान कर रही है। मैं तो कार्बन मैं तो पेड़ पौधों का जीवन हूँ। ओजोन बिल्कुल बारीक धीमी आवाज़ में, मेरे बारे में कभी सोचा? मेरी तो इतनी कम मात्रा थी कि लोग मुझे जानते तक नहीं थे, लेकिन ये धरती वाले मेरे विनाश पर तुले हैं, वे नहीं जाने मेरे विनाश के साथ धरती भी नहीं बचेगी। नाइट्रोजन, अरे इतनी सी तो तू है, तू क्या कर लेगी? मानव मुझे छेड़ने में संकोच नहीं कर रहा है, जबकि वायुमंडल में मेरी भागीदारी तीन चौथाई से भी ज़्यादा है, तुम तो इतनी सी हो चींटी के बराबर। ओजोन कह रही, हाँ हाँ तुम लोग तो हर छोटे को कमज़ोर समझते हो, लेकिन मैं बता दूं यदि मैं खत्म हो गई तो धरती तो क्या तुम सब भी नहीं बचोगी? धरती तो क्या तुम सब भी नहीं बचोगी। तो ओजोन वार्निंग दे रही है कि नाइट इस बात पे नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से उसकी बहस हो जाती है। हाइड्रोजन, माना कि तुम ऑक्सीजन दीदी की सबसे छोटी बेटी हो, लेकिन इसका क्या मतलब है कि कुछ भी बोलती रहोगी? अब चुप हो जाओ वरना। ओजोन, वरना क्या मुझसे लड़ोगे? विश्वास नहीं हो तो कभी सूरज से पूछ लेना, सूर्य के प्रकाश में खतरनाक अल्ट्रावायलेट किरणों से लड़ने की क्षमता सब क्षमता सबसे अधिक मुझ में ही है, वरना ये किरणें धरती के लोगों को कई बीमारियों का शिकार बना देंगी। ऑक्सीजन, हाँ ओजोन सही कह रही है, धरती से 10 से 50 किलोमीटर ऊंचाई पर वायुमंडल में ओजोन की पतली परत है। इन दिनों मानव जाति रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशनरों का अंधाधुंध प्रयोग कर रही है। इसमें प्रशीतक के रूप में काम आने वाली एक रासायनिक गैस के कारण ओजोन की सुरक्षा परत टूटती फूटती जा रही है। हाइड्रोजन, अभी मेरी सहेली का एक पत्र स्वीडन से आया है। ऑक्सीजन, क्या लिखा है बहन चिट्ठी में? हाइड्रोजन, वह तो बड़ी दुखी है, उनके यहाँ पानी बरसने की जगह तेजाब बरस रहा है। उनके इलाके की हवा तो शुद्ध है, लेकिन इंग्लैंड के कारखानों ने खूब ऊंची ऊंची चिमनियां लगा ली हैं।
जिससे निकलता हुआ धुआं तैरता हुआ स्वीडन पहुंच जाता है। कारखानों के धुएं में नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड होती है, जो पानी के साथ मिलकर अम्ल बन जाती है, यानी कि एसिड बन जाती है, एसिड रेन होती है। फिर नाइट्रोजन, ऐसी बारिश तो हमारे यहाँ भी होने की संभावना है ना। कार्बन डाइऑक्साइड, अरे कहाँ कहाँ, अरे कहाँ देश विदेश की बात कर रहे हो, मुझ पर विचार करो वरना मेरी मात्रा सीमा पार कर जाएगी। इसी कारण तो धरती का तापमान भी बढ़ रहा है। ऑक्सीजन, बहन कार्बन डाइऑक्साइड, तुम्हारा मोटापा घटाने और मेरी सेहत सुधारने का केवल एक ही उपाय है, लोग अधिक पेड़ लगाएं। नाइट्रोजन, हाँ बिल्कुल सही बात कही बहन, पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा को प्रकाश संश्लेषण वाली भोजन बनाने की क्रिया से सोख लेते हैं। प्रकाश संश्लेषण पता है आपको क्या होता है? फोटोसिंथेसिस। और ऑक्सीजन मुक्त करते हैं, इसलिए तभी एक किसान बगीचे के पेड़ों पर कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव करने लगता है। दवा छिड़कने के पंप की आवाज, कुछ चिड़ियों के उड़ने की ध्वनि। ऑक्सीजन, अरे अरे भागो भागो, घबराई हुई आवाज, लगता है कि आदमी पेड़ों पर दवाई छिड़क रहा है, हाय हाय मेरा तो दम घुट रहा है। ऑक्सीजन का तो दम घुट रहा है। हाइड्रोजन, दवाई के रसायन भी हमारे वायुमंडल में घुलते आ रहे हैं, अब नौ दो ग्यारह हो जाओ, पता नहीं हमारे वायुमंडल की अगली बैठक के लिए कहीं शुद्ध स्थान मिलेगा भी कि नहीं। भागो। भगदड़, दवा, पंप, हाँफने, चीखने की आवाजें, ये सब आ रही। तो कार्बन डाइऑक्साइड ने कहा कि अगर उसकी मात्रा बढ़ गई तो धरती का तापमान बढ़ जाएगा, इसलिए उसकी बढ़ती मात्रा कम करनी होगी। इस पे ऑक्सीजन ने कहा लोग ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, इससे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम होगी, सेहत में भी सुधार होगा। तभी ये किसान आ जाता है, पेड़ों पे कीटनाशक दवा छिड़कने लगता है, सभी गैसों का दम घुटने लगता है, जिससे सभी भाग खड़े होते हैं। तो कैसा लगा आपको ये पाठ बच्चों? धरती और इसके संसाधनों का संतुलित उपयोग करना मनुष्य का परम कर्तव्य है और हमें हर कीमत पर ये करना चाहिए। ओके, चलिए फटाफट से हम अभ्यास कार्य के प्रश्न पढ़ लेते हैं। नाइट्रोजन पृथ्वी पर जीवन का मूल आधार किसे बताती है? ऑक्सीजन को। किसके बिना पानी नहीं रह सकता? हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन के संपर्क के बिना पानी नहीं बन सकता। नाइट्रोजन किनके हमलों से परेशान थी? काली पीली जहरीली गैसों के हमले से। पेड़ पौधों को जीवन देने वाली गैस कौन सी होती है? Carbon dioxide. ओजोन की सुरक्षा परत क्यों टूट रही है? रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर में प्रशीतक के रूप में काम करने वाली रासायनिक गैस के कारण ओजोन की सुरक्षा परत टूट रही है। इन प्रश्नों के उत्तर। सभा की बैठक में पहुंचते हुए ऑक्सीजन का दम क्यों घुट रहा था, लिख दिया गया। गांव में सड़क बनाने के कारण क्या समस्या हुई वो भी आपको लिखकर दे दिया है। हाइड्रोजन को क्यों लग रहा था मनुष्य अपने पैरों पर स्वयं कुल्हाड़ी मार रहा है, ये भी आपको लिखकर प्रोवाइड कर दिया है। ऊपर से स्टार्ट किया लिखना मैंने, ओके। उसके बाद लास्ट के जो तीन क्वेश्चन है, स्पेस बहुत कम थी जिस वजह से मैंने अगले पेज पर आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। ओजोन ने अपनी क्या परेशानी बताई और वो क्यों महत्वपूर्ण है। हाइड्रोजन की सहेली ने पत्र में क्या बताया, उन्होंने बताया था ना उसके इलाके की हवा तो शुद्ध है मगर उसके यहाँ इंग्लैंड के कारखानों की ऊंची चिमनियों से धुआं तैर के पहुंच जाता है जिसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा भी होती है, तो पानी के साथ मिलकर वो एसिड रेन बनाती है। कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन का तालमेल कैसे ठीक हो सकता है? अगर ज़्यादा से ज़्यादा हम पेड़ लगाएंगे। हाँ या नहीं में उत्तर दीजिए। नाइट्रोजन ने सभा की अध्यक्षता के लिए हाइड्रोजन को आमंत्रित किया?
नहीं। मनुष्यों को दमा, सांस, त्वचा संबंधी रोग वायु प्रदूषण के कारण होते हैं? यस। धरती से साठ नब्बे किलोमीटर वायुमंडल में ओजोन की पतली बढ़ता है? नो। कारखानों के धुएं में होने वाली नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड पानी के साथ मिलकर अम्ल बनाती है? यस। पेड़ों पर दवाई छिड़कने से वायुमंडल में दवाई के रसायन घुलते हैं? यस। दुनिया के आधे से अधिक भाग में पानी है? यस। उसके बाद है बच्चों ओ आगत स्वर है जो अंग्रेजी भाषा में प्रयुक्त शब्दों के साथ हिंदी में आया है। जैसे ऊपर ओ का स्वर लगा हुआ है, आगत ध्वनि लगी है, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, स्टॉल। बच्चे इसमें भी बिंदी लगा के चंद्र बिंदु बना देते हैं, तो बिंदी नहीं लगाते इसके अंदर, ओके। ओ का स्वर है ये। सेकंड क्वेश्चन में नुक्ता लगाना था, ज के नीचे और फ के नीचे आपको लगाकर मिल जाएगा। सामने देखिए, कहीं कहीं लगना है, हर एक जगह पे भी नहीं लगना, ओके। थर्ड में आप र के विभिन्न रूपों के बारे में जान चुके हैं, धर्म, प्रथम, ट्रक। इसी तरह र के उचित रूप का प्रयोग करके सार्थक शब्द बनाने थे जो मैंने आपको रिटर्न में प्रोवाइड कर दिए। इन वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। मैं ऑक्सीजन को आमंत्रित करती हूँ, तो इसमें मैं जो है वो करता है, तो कर्तवाच्य हो गया। मेरे द्वारा ऑक्सीजन आमंत्रित की जाती है, तो ये कर्मवाच्य हो गया। तो वाच्य के भेद अगर समझने हैं तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां जाकर डिटेल में समझ लीजिएगा कि किस तरह कर्तवाच्य को कर्मवाच्य में बदलते हैं, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा अगर मैं डिटेल में गई तो। उसी प्रकार नीचे वाक्यों का निर्देशानुसार वाच्य परिवर्तन करना है, जैसे एक्टिव पैसिव इंग्लिश में पढ़ते हो, हिंदी में वाच्य हैं। ओजोन सही कह रही है, कर्तवाच्य में बदलना है, तो ओजोन द्वारा सही कहा जा रहा है, एक्चुअली कर्मवाच्य में होना चाहिए था, क्योंकि ये ऑलरेडी ओजोन सही कह रही है, ये कर्तवाच्य में ही था, लेकिन कर्मवाच्य में बदलने के लिए के द्वारा लगाया जाता है, तो बुक वाले ने गलत किया है, उसको कर्मवाच्य में देना चाहिए था। उन्होंने तो हमारी सेहत बिगाड़ दी है कर्मवाच्य में, तो उनके द्वारा तो हमारी सेहत बिगाड़ दी गई है। मैंने बड़ी मुश्किल से जान बचाई, मेरे द्वारा बड़ी मुश्किल से जान बचाई गई, मैं ही जानती हूँ, मेरे द्वारा ही जाना जाता है। भाववाच्य है ये। तुम दौड़ती हुई आ रही हो, भाववाच्य में बदलना है, तुम्हारे द्वारा दौड़ते हुए आया जा रहा है। दिए गए मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करना था। दिन दुगनी रात चुगनी, पहले मैंने अर्थ लिख दिया है, शीघ्रता से और अधिक उन्नति करना, उसके बाद वाक्य बना दिया। बाल बाल बचना, मुसीबत में पड़ते पड़ते बचना, अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारना, ऐसा काम करना जिससे अपना अहित हो, यानी कि अपना अच्छा ना हो। उसके वाक्य को जो वाक्य की स्पेस नहीं थी इसलिए ऊपर लिख कर दे दिया। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। तो इस तरह ये चैप्टर यहाँ पे होता है फिनिश। इसके बाद वर्कशीट कार्यपत्रिका वन में पहला क्वेश्चन पूछा गया है, हवा के घटक गैसों की सभा शहर से दूर क्यों हो रही थी? क्योंकि शहर से दूर वातावरण साफ था इसलिए। गैसों की सभा के कुछ सदस्य दुबले कमजोर क्यों दिख रहे थे? गैसों के दुष्प्रभाव के कारण, जो जहरीली बाहरी गैसें हैं ना। दुनिया के कितने भाग में पानी है बच्चों? जी हाँ, आधे से अधिक भाग में। इसी प्रकार नाइट्रोजन ने पिछली सभा वाली जगह पर इस बार सभा करने का विचार क्यों नहीं किया? मिस कार्बन डाइऑक्साइड सभा में समय पर क्यों नहीं पहुंची? ये आपको लेसन पढ़ा दिए, खुद आंसर कीजिए। शब्दों से वाक्य बनाने हैं, अंधाधुंध, बहुमत, अस्तित्व, साम्राज्य, आमंत्रित। अब तो आप खुद वाक्य बना सकते हैं। शब्दों के वचन बदलने हैं, सड़क का सड़कें हो जाएगा, लकड़ी का लकड़ियां, सांस सांसें, कारखाने।
खलनायिका का खलनायिकाएं, चिमनी का चिमनियाँ, ठीक है। उसके बाद विशेषण विशेष्य का उचित मिलान करना है। अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा विशेषण क्या होता है, एडजेक्टिव, और जो उसकी विशेषता बताता है वो विशेष्य हो गया। कार्यपत्रिका दो में शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनानी है। भागीदार भागीदारी, मोटा मोटापा, इसी प्रकार बाकी शब्द। निम्नलिखित वाक्यों में उचित विराम चिन्ह लगाने थे। थर्ड क्वेश्चन में वाक्यों के काल बताने हैं, यानी कि कौन सा टाइम है ये। आपके बगैर तो हालत ही खराब हो जाएगी। जो टेंसेस पढ़ते हो ना आप, हो जाएगी। गा गे गी लगा हुआ है, भविष्यत काल है ये। ढेर सारा तारकोल गर्म कर रहे थे, खूब काला धुआं था। तो काल के भेदों की भी वीडियो अगर देखनी हो तो उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। भूतकाल है ये, था लगा हुआ है ना। उसी प्रकार मुझसे ज्यादा तो वह मानव जाति को नुकसान कर रही है, वर्तमान काल है ये, प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है। और इसी प्रकार लास्ट ऑप्शन और सेकंड लास्ट ऑप्शन आपको समझ में आ गया होगा। आ गया है समासिक शब्द समास विग्रह, गली गली प्रत्येक गली, इसका समास विग्रह है। फिर दिनों दिन, दिन ही दिन में, काली पीली, काली और पीली, और देश विदेश, देश और विदेश। तो यहाँ पर चैप्टर हुआ फिनिश। पढ़ लीजिए एट चैप्टर, नाइन चैप्टर लेकर नेक्स्ट वीक जल्दी ही प्रेजेंट हो जाएंगे। तब तक आप मन लगाकर पढ़िए, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। गुड बाय एवरीवन। कार्यपत्रिका के आंसर भी आपको दे दिए गए हैं। कार्यपत्रिका वन के उत्तर ये रहे, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। और अगर आपकी अध्यापिका पेपर में, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आंसर रिलेटेड डालती है तो आपके पास ऑलरेडी पड़ा हुआ मटीरियल है। ओके, कार्यपत्रिका दो के आंसर ये रहे। तो सारी चीज़ें पढ़ के जाइएगा ताकि टीचर कहीं से भी क्वेश्चन दे तो आपको आता हो। Okay students, good bye everyone.